आइए समझते हैं क्या मतलब होता है कार्डियक आउटपुट का। आपने कभी ना कभी तो सुना होगा कि जो कार्डियक आउटपुट होता है वो फाइव लीटर पर मिनट होता है। इस चीज़ का क्या मतलब होता है? एक्चुअली होता है क्या है कि हार्ट के किसी भी ventricles में अगर कंट्रैक्शन हो रहा है तो कितना blood आगे फॉरवर्ड हो रहा है टोटल एक मिनट के अंदर, यानी हम बोल सकते हैं कि volume of blood pumped by each ventricle in one minute. Actually क्या होता है कि हार्ट के अंदर एक बार कंट्रैक्शन होता है तो सेवेंटी एम एल blood आगे फॉरवर्ड होता है और एक मिनट के अंदर सेवेंटी टू टाइम्स कंट्रैक्शन होता है, यानी कार्डियक आउटपुट हम निकाल सकते हैं seventy two into seventy M L, यानी इक्वल टू आ जाएगा five thousand M L. Okay.